आखिर तमाम राज्यों की विधानसभा सत्र में BBC डॉक्यूमेंट्री पर क्यों चर्चाएं की जा रही हैं? आपने देखा उत्तर प्रदेश, उसके बाद गुजरात, मध्य प्रदेश में लगातार BBC डॉक्यूमेंट्री को लेकर जो है विवाद हो जाता है। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता, स्वागत है आपका SPN9news में। दर्शकों, आपने देखा कि बीजेपी पार्टी के तमाम नेता आज BBC को लेकर जो है यहां पर सवाल खड़े कर रहे हैं। पिछले दिनों अनुराग ठाकुर ने कहा कि BBC की निष्पक्ष पत्रकारिता पर सवाल खड़े करना ठीक रहेगा, क्योंकि BBC निष्पक्ष पत्रकारिता कर ही नहीं रही है। उसके पहले गौरव भाटी और तमाम बीजेपी के नेताओं ने यही बात कही कि BBC अपनी निष्पक्षता को भुला चुकी है। लेकिन एक खबर सामने आ रही है, जिस खबर में साफ तौर पर देखा गया कि गुजरात के बाद मध्य प्रदेश की विधानसभा में भी BBC के खिलाफ संकल्प पत्र जो है जारी किया गया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर BBC यानी कि ब्रिटिश कॉरपोरेशन द्वारा बनाई गई एक डॉक्यूमेंट्री को लेकर BBC के खिलाफ मध्य प्रदेश विधानसभा में अशासकीय संकल्प पास किया गया। सागर विधायक शैलेंद्र जैन की ओर से विधानसभा में पेश किए गए अशासकीय संकल्प के प्रस्ताव को विधानसभा ने बहुमत से पास कर BBC संस्था की निंदा की है। यानी कि पूरी कोशिश ये की, की जा रही है कि यहाँ से यानी कि भारत से BBC को बंद कर दिया जाए। विधायक शैलेंद्र जैन ने प्रस्ताव प्रस्तुत हुए करते हुए कहा कि BBC ने 17 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और देश पर हमला करने के लिए एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज की थी, जिससे देश के प्रधानमंत्री की छवि खराब करने का पूरा प्रयास किया गया और इससे विपक्ष को लाभ पहुंचाने का भी BBC ने जो है यहां पर कोशिश की है। इसमें 2002 में गुजरात में हुई घटनाओं को लेकर गलत तरीके से जो है दिखाया गया था और देश के प्रधानमंत्री की छवि को धूमिल किया गया था। आपको बता दें कि BBC ने इसमें देश की न्यायिक संस्थाओं को समझौते करने वाली संस्थाओं के रूप में पेश किया। BBC ने इस विषय पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को अनदेखा कर दिया, झूठ प्रस्तुत किया। इस तरीके की बात जो है विधानसभा यानी कि मध्य प्रदेश की विधानसभा में शैलेंद्र ने खड़ी की। और इसके साथ साथ उत्तर प्रदेश की बात कर लो, गुजरात की बात कर लो, तमाम विधानसभा सत्र में ये बात कही जा रही है और जहां जहां बीजेपी की सरकार है वहां वहां ये प्रश्न खड़ा हो रहा है। तो क्या सच में यहाँ पर बहुमत पारित करते कोई नियम बन के क्या BBC को बंद कर दिया जाएगा? क्योंकि लगातार देखा जाए तो विपक्ष ये कह रहा है कि देश के प्रधानमंत्री ने कई बार BBC की तारीफ की है, लेकिन 2024 के चुनाव के पहले पहले BBC को इस तरीके से धूमिल करना, उसकी निष्पक्ष पत्रकारिता पर सवाल खड़े करने का मतलब ये है कि आने वाले वक्त में हो सकता है कि BBC की रिपोर्ट्स में मोदी के खिलाफ कुछ छपा हुआ मिले। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9news।